इस पार्ट टू में आप लोग का स्वागत है the real hero Spiderman India में। सो, आज हम लोग पार्ट टू और पार्ट थ्री कंप्लीट करते हैं। फिर वो सब एक बड़े लैब में गए। जब कोलकाता आए थे ना तब वो सब बड़े लैब में गए। और उस लैब का नाम था टाइम फ्यूचर। उसमें अलग अलग तरीके का फ्यूचर का सब कुछ था। जैसे कि टाइम मशीन हुआ वगैरह वगैरह जो भी मशीन है वो सब था। तो वहाँ पे वो साथ में खड़ा था। इतना बड़ा लैब देखकर राहुल शॉक्ड हो गया कि ये क्या है? मतलब कि मैं कहाँ हूँ? वो उसको समझ में नहीं आया। फिर वो बाथरूम के बहाने पीछे से निकल गया और वो अंकल के पीछे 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 गया। फिर उसने पीछे से देखा कुछ। क्या हुआ था उस रूम में राहुल के साथ? चलिए कंटिन्यू करते हैं थर्ड पार्ट में। सो थर्ड पार्ट में अब आप लोगों को पता चलेगा मतलब कि पार्ट थ्री में जब वो रूम में जा रहा था, अंकल तो उधर से चले गए, पर जब वो गया तो देख रहा है कि वो पासपोर्ट लॉक्ड है। उसको समझ नहीं है, वो बहुत खोला, एरर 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 दिखा रहा है। फिर वो सोच के ठीक से पासवर्ड खोला और वो अंदर गया। तो देखा गोल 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 हर जगह स्पाइडर की मकड़ी थी, जो एक कंप्यूटर के ज़रिए चलता था। अब वो चलता था, उसके ऊपर बॉडी में चिपक गया, हर जगह चिपक रहा था, बट एक ने उसे गर्दन में तो नहीं बल्कि हाथ में काट लिया। तो क्या राहुल को पता चलेगा उसके पास या उसके साथ अच्छा होने वाला है? तो अगले पार्ट में पता चलेगा कि राहुल के साथ ऐसा क्या हुआ जो वो खुद स्पाइडरमैन बना, और वो भी इंडिया का स्पाइडरमैन। सो चलो नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। Thank you so much, bye bye. देखते रहिए स्टोरी। बाय।